देखिए एक और आपके साथ information share करनी थी यहाँ पर हम लोगों ने एक book निकाली है आप लोगों के practice set कह सकते हैं यह आपके UPBAT entrance exam के लिए है especially commerce के यहाँ पर आपको practice set मिलेंगे यहाँ आपको यहाँ पर other subject name मिलेंगे जैसे कि आपका Hindi, English, GK इनके questions नहीं होंगे सिर्फ और सिर्फ यह आपके commerce की booklet होगी इसमें आपको practice set मिलेंगे दस और साथ में आपको previous year's questions अलग से मिलेंगे ठीक है तो previous year papers मिलेंगे आपको और practice set मिलेगा तो आप इसकी booking करा सकते हैं देखिए यह जो booking है pre-order जो है वो बिलकुल free है pre-order हम इसलिए करवा रहे हैं जिससे कि हमें भी idea लग जाए कि हाँ कितने students book लेना चाहते हैं उसी हिसाब से हम अपने book को print करवाने के लिए देंगे ठीक है तो उसी हिसाब से हमें एक idea लग जाएगा कि कितने students book लेना चाहते है आपकी ये book है ये पूरी final हो जाएगी मैं कोशिश करूँगी जल से जल 10 या 15 तक ये आपकी पूरी book final हो जाए ठीक है और उसके बाद बहुत सारे लोगों के order आ चुके हैं और इसकी regarding आपको कोई query भी हो तो आप नीचे comment section में लिख सकते हैं और अगर आपको ये book चाहिए तो आप pre-order करिए वहाँ पर मैं आपको और भी information दे दूँगी कि यहाँ ये book कवाने वाली है और final जब पूरी book हो जाएगी उसके बाद मैं आपको एक review भी करा दूँगी उसके बाद ऐसा नहीं है कि अगर आपने pre-order करा दिये तो आपको book लेनी ही है pre-order से हमें idea मिल जाएगा सिर्फ इसी purpose से हम करा रहे हैं हम आपको एक review करा देंगे उसके बाद अगर आपको book ठीक लगती है आप लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं तो इसलिए अगर आप थोड़ा सा भी doubt है book के regarding तो आप comment section में लेख सकते हैं यही थी information चलिए अब class start करते हैं ठीक है Hello friends, welcome back to my channel मैं हूँ आपकी friend वर्षा आज की इस video में यहाँ पर हम बात करेंगे accounts की कौन-कौन से types होते हैं यहाँ पर उनके बारे में हम बात करेंगे कितनी तरह के होते हैं हाँ पर हमारे total accounts तो अगर हम बात करें तो हमारे 3 तरह के account होते हैं यह आपके exam में बहुत पूछे जाते हैं कौन-कौन से account किस nature के होते हैं ठीक है तो आपको हर account का nature पता होना चाहिए देखिए अगर हम बात करें mainly accounts की तो accounts हमारे total कितनी तरह की मैंने अभी बताया आपको तीन तरह की ठीक है अब ये तीन तरह की accounts कौन कौन से होते हैं तो इसको हम एक करके समझ लेते हैं सबसे पहला account होता है हमारा personal account ठीक है first कौन सा है personal account second होता है हमारा real account and third and last होता है हमारा nominal account आप commerce related किसी भी exam की त्यारी कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको ये जरूर पूछे जाते हैं और बहुती important और बहुती यहाँ पर हम बात करें तो basic concept है आपका ये account का आपसे पूछे जाएंगे एक आपको कोई भी account दे दिया होगा जैसे कि for example मैंने आपको furniture पूछ लिया कि furniture किस nature का account है तो आपको बताना होगा building कौन सा है stock कौन से account में consider किया जाएगा तो आपको बताना होगा कि ये personal है real है या nominal है तो ये आप तभी बता सकते हैं जब आपको ये पता होगा कि personal account क्या होता है real account क्या होता है and nominal account क्या होता है ठीक है तो हम एक एक करके पहले इनको अच्छे से समझ लेते हैं तो सबसे पहले हम आते हैं अपने personal account पर ठीक है natural and थर्ड है हमारा representative person natural person artificial person and representative person तो पहले natural person में देख लेते हैं तो यहां पर natural person account जो है यहां पर वो person आते हैं जो कि real में वो एक person, एक human being को represent कर रहे है, ठीक है जैसे कि अगर यहाँ पर हम किसी की कोई भी transaction हुआ है किसी person के साथ और वहाँ पर उस person का नाम indicate किया जा रहा है, तो वो natural person में consider किया जाएगा, for example rams account shiam account यह क्या है natural person में यानि किसी particular person के नाम से कोई account है, ठीक है, second जिसको हम artificial person बोलते हैं, तो artificial person में यहाँ पर किसी person के जो collective group होते हैं, उनको represent किया जाता है, वो कहा जाता है artificial person, ठीक है for example, यहाँ पर मैंने बात की bank account, तो यह group है person के, फिर मैंने बात की किसी college के account की किसी firm के account की, तो यह क्या है, person नहीं है, लेकिन यह group of person है, ठीक है, तो यहाँ पर बात हो गए हमारे natural person account और artificial personal account की, अब आते हैं कि representative personal account में कौन-कौन से आते हैं, तो representative personal account में वो सारी चीज़ें आते हैं, जो की हमारे वो transactions अभी करने से रहे गए हैं, ठीक है, यानि की, या तो वो prepared है, या फिर वो outstanding based है, for example, आपको किसी को salary अभी देनी बाकी है, ठीक है, या फिर आपने किसी को कोई भी amount जो है, वो advance में payment कर दिया है, तो ये क्या है, outstanding है, और जो advance में दिया है, वो आपका prepared है, तो जितने भी outstanding expenses, prepared expenses, इस तरह की सारी चीज़ें आपकी किसमें consider की जाएंगी, representative में, जैसे कि आपका होता है, outstanding salary, outstanding rent, prepared rent, ये सारा आपका क्या है, representative में है, यानि की, representative personal account में, वो सारे transactions consider किये जाएंगे, या तो वो आपको करने से रहे गए हैं, actual में, या फिर वो आपने advance में कर दिये हैं, ठीक है, यानि कि वो इस year से related नहीं है, या तो पहले की हैं, या आपके आने वाले साल से related है, ठीक है, artificial में आप समझे के, यहाँ पर किसी person के groups को, या account हो गया, किसी firm का account हो गया, government account हो गया, club का account हो गया, insurance company का account हो गया, यह सब हमारे artificial में है, natural person की बात करें, तो यहाँ पर human beings आते हैं, उनके खुद के account जैसे के राम, श्याम, सुधी, शुशी, लसरत, कोई भी हो सकता है, ठीक है, तो यह तो यहाँ पर आपने समझ लिए personal account, अब देखें, यहाँ पर आप अच्छे से समझ लीजिए, real account, चुकि हमारा second type का account है, इस चीज को अगर आप अच्छे से समझ लेंगे, तो आप अपने mostly questions solve कर सकते हैं, क्योंकि exam में इस तरह के questions बहुत आते हैं, ठीक है, second हम बात करते हैं, real account की, तो real account की बात करें, तो real account ह तो हमारे further divide है, two parts में, एक होता है हमारा tangible real account, एक होता है हमारा intensible real account, ठीक है, tangible real account and intensible real account, अब यहाँ पर आप इनके words, जो है, इनके नाम से ही आप समझ गहे होगे, tangible वो होते हैं, जिनको हम touch कर सकते हैं, intangible बहुत हैं जिनको हम touch नहीं कर सकते तो अब जिनको हम touch कर सकते हैं वो कौन-कौन से हैं तो देखें यहाँ पर हम मैं कुछ example लिख रही हूँ जैसे कि हो गया हमारा building हमारा plant हो गया furniture हो गया यह सब क्या है? tangible है यहाँ पर हमारा क्या आ सकता है? stock भी आ सकता है stock को भी हम touch कर सकते है cash आ सकता है और क्या आ सकता है? बताइए motor गाड़े आ सकती है, machinery आ सकती है यह सब क्या है? tangible है अब हम बात करते हैं intangible real account की तो intangible real accounts में वो हमारे assets आते हैं जिनको हम touch नहीं कर सकते हैं जैसे कि हमारा हो गया trademark asset है हमारे लिए लेकिन हम touch नहीं कर सकते goodwill है लेकिन हम इसको touch नहीं कर सकते patents है assets है हमारे लेकिन हम इसको touch नहीं कर सकते तो यह सब क्या है? हमारे intangible real accounts में आते हैं ओर जिसमें आपके अगर हम बात करें stock, building, cash, goodwill यह आपके exam में बहुत पूछा जाता है कि बताएं कौन से account में आते हैं ठीक है तो इसको अच्छे से समझ लीजिएगा यहाँ पर हम next बात करते हैं nominal account की जो कि हमारा third type है nominal account ठीक है अब देखे nominal account में बात करें तो यह सिर्फ हमारे नामात्तर के होते हैं यानि की इनका nature fictitious होता है ठीक है इनको बस हम create कर देते हैं real में इस तरहे के कोई भी हमारे transactions होते नहीं है ठीक है real में यह होते नहीं है exit नहीं करते हैं लेकिन यह हमारे जो भी transactions हुए हैं उनके nature को define करते हैं आप short में ऐसे समझ सकते हैं कि nominal account जो होता है इसमें हमारे सारे expenses और सारे loss आते हैं अब वो कौन-कौन से हैं तो मैं आपको बता देती हूँ जैसे कि rent क्या है आपका expenditure salary आपने दी expenditure है wages दी expenditure है आपने किसी को interest दी expenditure है discount दिया expenditure है insurance premium आपने दिया expenditure है यानि कि nominal account में हमारे सारे expenditure और जितने भी loss है वो सारे यहां पर nominal account में consider किया जाते हैं ठीक है आया फिर आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि nominal account के जितने भी transactions है वो हम P&L account में show करते हैं ठीक है rent, salary, wages, interest, discount, insurance, premium यह सब हमारे expenditure nature के हैं ठीक है तो यह हमारे nominal account में आ जाएंगे अब मैं जल्दी से आपको एक overview दे देती हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए accounts total हमारे कितने हैं तीन तरह के account है personal account, real account and nominal account personal account में person से related ची हमारे जितने भी outstanding और prepared है वो आएंगे, real account दो होते हैं, tangible, intangible, यानि कि इसमें assets को consider किया गया है, tangible assets and intangible assets, यह आपको clear हो गया, nominal account के बात करें तो सारे loss और सारे expenditures आएंगे, clear है, तो यहाँ पर आपको यह तीनों account आपकी clear हो गये होंगे, तो मुझे नहीं लगता कि आपक कभी भी exam में कोई भी चीज़ पूछी जा रही है, तो आपको कोई भी doubt होगा, ठीक है, चलिए मैं यहाँ पर आपसे दो तीन questions वह पूछ लेते हूं, आप मुझे बताईए, एक ऐसा, कुछ में आपसे पूछ लेते हूं, अच्छा यह बताईए, wages क्या है, अभी मैंने बताईए, second question है मेरा, prepaid insurance, बताईए यह किसका पार्ट है, यह कौन सा account है हमारा, prepaid insurance, अच्छे से explain करके बताईएगा, यानि कि आपको subpart बताना इसका, prepaid insurance किसमे है, representative, personal account का बार्ट है, ठीक है, क्योंकि यह represent कर रहा है, एक nature को, ओके, next आप बताईए, मुझे, question 3 है मेरा stock, यह किस तरह का account है, further classify करके बताईएगा, stock, किसका पार्ट है, यह हमारा पार्ट है, tangible real account का, ठीक है, goodwill किसका पार्ट हो जाएगा, goodwill आपका पार्ट हो जाएगा, intangible real account का, तो आपके exam में इसी तरह से पूछा जाएगा, कि आपको एक transaction या कोई भी ऐसा आपको expenditure दे रखा होगा, और पूछा जाएगा, कि यह बताईए, कौन सा account है, तो आपको वहापर बताना पड़ेगा, कि यह हमारा personal account है, यह हमारा real account है, यह हमारा nominal account है, तो इसको बहुत अच्छे से समझ लीजएगा, आपके exam में यह बहुत पूछे जाते हैं, इस तरह की चीज़ें clear होंगे, तब ही आप अपने exam में 2-3 marks easily ले सकते हैं, क्योंकि यह छुट-छुटी चीज़ों से आप 2-3 marks आपके यूँ ही चले जाएंगे, तो इस तरह की गलती मत करिएगा, और जो जो मैं point आपको बता रही हूँ, वो सारे point अच्छे से glare करेगा, क्योंकि 2019 में मैंने अपना batch start किया था, कि यहां से 90% slavers उनका exam में फसा था, तो आप जितने भी मैं आपको topics करा रही हूँ, या जितने भी आपको series करा रही हूँ, thousand series बहुत ही important है, बिल्कुल मिसमत करेगा, वहां से बहुत concept बच्चों के फसेते, बहुत सारी चीज़ें उनकी वहां पर clear हो गई थी, और exam में exit test पूछी गई थी, तो सारी series अच्छे से देखेगा, ठीक है, और कोई भी doubt हो, comment section में दा सकते हैं, हम उनको अच्छे से discuss कर लेंगे, चीज़ें, तो next video मिलते हैं, तब तक के लिए take care, bye bye